युवा बेरोजगार हैं, उनके घर में खाने के लिए नहीं है।
तो रोजगार करिए, कौन रोका है आपको?
15,000 की सैलरी।
रोजगार सरकार रोजगार देगी तभी तो करेंगे। पेपर लीक हो जा रहा है,
पेपर लीक करवा रही है।
सरकारी नौकरी चाहिए क्या?
बिल्कुल। ये बताइए, 4 साल
सुनिए ना, Nirahua जी बोले 6-6 बच्चे पैदा कर रहे हैं, कहाँ से?
क्या यहाँ से कोई युवा लड़का पढ़ा लिखा शिक्षित व्यक्ति नहीं है जो नचनिया को बुला करके यहाँ से संसद की टिकट दिया जा रहा है? आज तक वो बच्चों का कोई भविष्य नहीं कोई पूछने वाला है।
दो शब्द बोलने के सही वीडियो आपको दे दिया जाएगा।
सही सही बताइए, झूठ
हाँ, दो शब्द बोलने के बाद नाचना शुरू कर देते हैं।
सुबह से शाम गांजे के नशा में रह रहा। सवाल पूछो, बेरोजगारी के मुद्दे पूछो, महंगाई के मुद्दे पूछो तो कहते हैं हर हर महादेव।
काट के तू लोग डालेला वीडियो आप लोग काट के डालती हैं।
नहीं नहीं, ये मैडम पूरा डालती हैं।
नहीं, देखिए इंस्टाग्राम पे देखे देखे काट काट के डालती हैं।
पार का नारा दे दिए, RDX 400 kilo कहाँ से आया ये अभी तक नहीं बता पाए। योगी जी कह रहे हैं ये डबल इंजन की सरकार है, डबल इंजन की सरकार ने लीकेज वाली सरकार है। प्रज्वल रेवन्ना जो है 3000 वीडियो जो लीकेज हुई है इन्हीं की सरकार है, इन्हीं के मंत्री हैं उसमें।
हैदराबाद में भी कांग्रेस सरकार है, वहाँ पे भी अच्छा है इंडिया गठबंधन को।
आप कहाँ से आए हैं?
हम सजनवा ग्राम, मतलब हमारा सुरगाना गांव है, सजनवा के और उत्तर साइड से 10 किलोमीटर दूर से आए हैं। और पर्सनली हम वोट देने के लिए आए हैं गठबंधन को, समाजवादी पार्टी को, हैदराबाद से।
हैदराबाद से तो क्या अच्छा लग रहा है अखिलेश में?
जी। हमें बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी 108 दिया है जो किसी का तो किसी का एक व्यक्ति नाम के लिए नहीं दिया है, किसी जात के लिए नहीं दिया है। 100 नंबर दी है और जो है समाजवादी पेंशन दी है, लैपटॉप दी है। हमारी सरकार ने बहुत सारा काम की है जनता के लिए और न कि एक विशेष जात के लिए की है। इसीलिए गठबंधन से हमारा सबसे अपील है कि गठबंधन सरकार बनाए और जो है जनता को लाभ मिले।
गोरखपुर जीत जाएंगी काजल निषाद?
जी, पूर्ण बहुमत से।
ये Ravi Kishan और बाबा और इन लोग का मैजिक
नहीं, ये लोग का हो गया मैजिक, खत्म हो गया ये लोग का।
हवा नहीं चलेगा।
गढ़ है ना चाचा,
गढ़ कितना हुआ हम लोग के भी गढ़। आपकी काजल निषाद पूर्व बहुमत है गोरखपुर से और Ravi Kishan का हराएंगे।
आप कह रहे हैं कि गोरखपुर में भी सेंध मार ले जा रही है गठबंधन।
जी जी बिल्कुल, उसमें कोई शक ही नहीं है। हैदराबाद में भी अभी नई नई सरकार आई है कांग्रेस का। अभी वहाँ पे गैस सिलेंडर 500 रुपये में मिल रहा है, लाइट बिल 200 यूनिट तक का फ्री कर दिया है।
नचनिया है वो, नचनिया Ravi Kishan.
तो टीवी में तो काजल निषाद भी काम करती है।
नहीं, काजल निषाद
हाँ?
वो नहीं करती।
टीविया में सीरियल में आती आप नहीं देखे
अरे वो बहुत पहले का होई। ना, ये पहले कोई।
हमारी सरकार धरातल पे काम की है, सबको मालूम है। 100 नंबर लाई है, 108 नंबर लाई है, हाँ, हम वो सिलेंडर लाई, वो क्या नाम है अपना लैपटॉप लाई है। हमारी सरकार ने सबको मालूम है। वो अपना कागजी में कार्रवाई नहीं करती है, रोड जमीनी स्तर पे काम करती है।
चलिए, वो जो एक आप जो काफिला देख रहे हैं वो लगातार जा रहा है, तो मंच खाली हो गया, खत्म,
मंच खाली हो गया ना, खत्म हो गया ना।
नेता बड़े नेता लोग का है,
छोटे नेता लोग हैं भी बोल रहे हैं।
अभी हाँ बोल।
अरे क्या मुद्दा है इस बार चुनाव में?
महंगाई का मुद्दा है, रोजगारी।
लोग क्या बोल के गए अखिलेश जी और
अखिलेश जी किसानों के कर्ज माफ करेंगे, बेरोजगारी नौजवानों को रोजगार देंगे, सबको।
प्रियंका जी क्या बोली?
प्रियंका जी यही भी बोलेंगी।
हटाने का कार्य बोल के गए हैं, युवाओं को रोजगार देने का कह के गए हैं, 30 लाख लोग रोजगार देंगे।
गरीबों का कुछ भी नहीं हुआ।
जो गरीब लोग हैं, जो ये नैनो यूरिया दे रहे हैं, इन्होंने यूरिया को खत्म करने का कार्य करेंगे। इन सब बातों पर मुद्दा करके और जो बेरोजगारी हटाने का कार्य करने के लिए अखिलेश जी बोले हैं।
कौन बोला? अखिलेश जी? प्रियंका जी क्या बोली?
प्रियंका जी ने बोला है कि हम युवाओं को रोजगार देंगे और जितने भी महिलाओं को सम्मान दिया जाएगा, और जो ये यहाँ के निषाद लोग हैं उनके लिए एक हम इंश्योरेंस का काम करने का काम करेंगे, जैसे कि हाँ उनके लिए कर्ज माफ करेंगे, हाँ, किसान।
किसान कर्ज माफी। क्या गिरा है भैया?
ये इनका हेलीकॉप्टर आया, उसी से धूल धूल हो गया है। हाँ, बहुत सारा
जुनून है। हाँ, यही है संघर्ष का जुनून।
ये हेलीकॉप्टर से उड़ा है तो आपको लग गया है?
हाँ, सारी धूल आ गई है हेलीकॉप्टर से, धुआं धुआं एकदम।
कैसा लग रहा था ये सब?
बहुत अच्छा
लग रहा था।
बिल्कुल, हम लोग बिल्कुल गार्डन गार्डन हो गया, एकदम मजा आ गया। जो दिल में तमन्ना थी देखने का, सुनने का, जो टीवी पर रोज रोज फील करते थे, आज सामने एकदम पूरा हो गया है।
अच्छा, एक कोई बड़ा नेता आपके शहर आता है तो उनके आने से कितना जोश बढ़ जाता है?
अरे एकदम जान लीजिए कि अब बता नहीं सकते हैं, जो टीवी पे सुन सुन के पक गए थे, आज एकदम दिल खुश हो गया है, एकदम मतलब चरम सुख की प्राप्ति हो चुकी है हम लोगों को। जो हम लोग चाहते थे वो हम लोग ने सुना, वो हम लोग को मिला।
तो गोरखपुर का जो युवा है वो भी काजल निषाद
बिल्कुल बेरोजगार युवा एकदम
पूरी तरीके गमछे से।
लाल लाल कैसे हो गए
ये ये समाजवादी रंग है।
और गर्मी इतनी है, पूरा युवा अखिलेश जी को सुनने के लिए, उनके नीतियों को जानने के लिए लोग आए थे। सबको पता है।
बोले अखिलेश जी?
बोले हैं कि 30 लाख जो नौकरी है, सत्ते में आते तुरंत 30 लाख की नौकरी भर्तियों को करेंगे।
गोरख धंधा बंद होगा,
गोरख धंधा बंद होगा गोरखपुर में, गोरख धंधा बंद चल रहा है, मैं बता रहा हूँ आपको, मैं मुद्दे की बात बता दे रहा हूँ।
चल रहा है। गोरख धंधा
500 रुपये अगर गैस का जाता हो तो सालाना 6000 रुपया होता है, ठीक। अगर जो लड़के ग्राउंड पे दौड़ रहे हैं वो यादव का लड़का नहीं बल्कि हर बिरादरी का लड़का है, पर आपने 7 साल भर्ती नहीं निकाला और बच्चे बेरोजगार हुए कि नहीं हुए हैं। कड़ू के तेल में अगर 100 रुपया बढ़ गया तो अगर एक परिवार 4 लीटर खाता है तो 4800 रुपया हुआ, यानी 10,000 रुपया, 10,000 रुपया हम लोगों के परिवार के है, हम युवाओं भाइयों का बहनों का है। कोरोना काल से लेकर के आज तक, कोरोना काल से लेकर के आज तक बताइए, सारे विपत्ति सारे युवाओं के ऊपर है। आप रोड बना करके कहते हमने विकास किया,
जब रोड विकास नहीं होता है।
क्या है ये हमारे रोड विकास?
क्या है विकास? क्या है
क्या है? मैं बताता हूँ। युवा बेरोजगार हैं, उनके घर में खाने के लिए नहीं है।
तो रोजगार करिए, कौन रोका है आपको?
रोजगार सरकार रोजगार देगी तभी तो करेंगे। पेपर लीक हो जा रहा है,
पेपर लीक करवा रही है।
सरकारी नौकरी चाहिए क्या?
बिल्कुल। ये बताइए,
सुनिए ना, Nirahua जी बोले 6-6 बच्चे पैदा कर रहे हैं, कहाँ से सरकारी?
अब वो क्या करें, उनके बच्चों के बारे में पता कीजिए, उनके पास खुद ही 3-4 बच्चे हैं।
6 बच्चा, 2 बच्चा, 1 बच्चा, उनके लिए परिवार नहीं है तो एक को बच्चा का जनी है। जकर पास परिवार बाटे 6 बच्चा ना 4 बच्चा 10 बच्चा के व्यवस्था करी, उनके एक को बच्चा नहीं बाटे ना तन रोजगार देत बाटे।
Nirahua जी की बात करता हूँ,
सरकारी नौकरी चाहिए
नहीं, सरकारी चाहिए, कम से कम औद्योगिकरण तो करे चाहिए ना। लोन के कौन एक इंडस्ट्री बैठोले हम,
उनके खुद ही 3 बच्चे हैं, उनके खुद ही 3 बच्चे हैं और लोगों को सलाह देते हैं कि बच्चे ज्यादा हैं सबके, नौकरी देनी चाहिए ना, नौकरी पर बाधी नहीं, बस हिंदू मुस्लिम करना है इनको, और कोई मुद्दा नहीं है इनके पास।
एक को औद्योगिकरण
हिंदू मुस्लिम बस मुद्दा है इनके पास। सारा युवा त्रस्त है, आप देखिए सारे युवा त्रस्त है, पेपर लीक से परेशान है, जाके इलाहाबाद लोग।
भैया
मैं कह रहा हूँ, क्या यहाँ से कोई युवा लड़का पढ़ा लिखा शिक्षित व्यक्ति नहीं है जो नचनिया को बुला करके यहाँ से संसद की टिकट दिया जा रहा है? आज तक वो बच्चों का कोई भविष्य नहीं कोई पूछने वाला है। आ करके सांसदी करना, वहाँ यहाँ कैंप लगाना, वहाँ कैंप लगाना, किन किन मुद्दों की बातें बताया जाए। इसी गोरखपुर शहर में हम भी देख रहे हैं।
जिससे पूछने खाली हर हर महादेव, रोजगार पूछो हर हर महादेव, रोजगार पूछो हर हर महादेव, यहाँ विकास होगा हर हर महादेव, ये बात हुई हर हर महादेव। महादेव
सांसद जी सुबह से शाम गांजे के नशे में धुत रह रहे हैं, बस हर
स्टेज पे चढ़ नहीं सकते।
कैसे पता है आपको?
मैडम बोली से, उनके आंख से देख लेते हैं, इतना आंख उनका चढ़ जाता है।
जाते हैं?
हाँ देखे हैं, हमारे गांव में आए थे रामलीला में, वो धर्म स्थल पे आकर के बीजेपी का प्रचार करके गए, ये गलत है। किसी धर्म दो शब्द बोलने के
बेरोजगारी
सही सही बताइए, झूठ
सही वीडियो आपको दे दिया जाएगा। हाँ, दो शब्द बोलने के बाद नाचना शुरू कर देते हैं।
महंगाई पे बात करनी है, रोजगार पे बात करनी नहीं करते हैं उनसे।
मैम देखिए, बिना नशा के, बिना गांजा को कभी स्टेज पे नहीं चढ़ सकते हैं।
सुबह से शाम गांजे के नशा में रह रहा, सवाल पूछो, बेरोजगारी के मुद्दे पूछो, महंगाई के मुद्दे पूछो, तो कहते हैं हर हर महादेव, हर हर महादेव।
हमेशा देखते हैं, आप कभी भी उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाएंगे, आप उनसे कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाएंगे। आपको हम चैलेंज दे रहे हैं, नहीं मिलेंगे आपको, कभी नहीं मिलेंगे।
गोरखपुर के सांसद कोई काम के नहीं है,
काट के तू लोग डालेला वीडियो आप लोग काट के डालती हैं।
नहीं नहीं, ये मैडम पूरा डालती हैं।
नहीं, देखिए इंस्टाग्राम पे देखे, देखिए काट काट के डालती हैं।
तो बड़ा वाला देखा करो यूट्यूब पे जाके,
यूट्यूब पे भी देखेंगे। और
दिखाओ दिखाओ दिखाओ। ये यार देखते उगते हो नहीं यार, पहले लगा देते हो यार।
नहीं नहीं मैडम,
हम तो सच बच्चा
पहले जाके चैनल देखना।
देखे इंस्टाग्राम पे आपको देखे थे, यूट्यूब पे नहीं देखे थे, देखे थे आपको?
तो यूट्यूब कौन सा वीडियो
बहुत सी काटी है आप, बहुत सी काट काट के डाली है, उतना निकालने का टाइम नहीं है। 50 किलोमीटर दूर जाना हमको यहाँ से उरुआ।
शिकायत एबीपी आज तक।
खाने पे नहीं आते हैं, अपना पैसा खर्च करके आते हैं।
बाबू नाम बताओ, नाम बताओ। बहुत शानदार।
हेलो यार, यहाँ से सर्च करो। हाँ
अरे भैया जी भैया 50 किलोमीटर आए हैं तो हम हैदराबाद से आए हैं ओनली समाजवादी पार्टी को गठबंधन को वोट देने के लिए।
लोग त्रस्त हो चुके हैं भाजपा सरकार से और सारे लोग बहुत बहुत तगड़ा।
इस बार सत्ता
सुनिए ना भैया, गोरखपुर ये कहा जाता है कि पहले तो सूबे के मुख्यमंत्री हैं, इसी शहर से आते हैं, मंदिर है, दबदबा तो है ना?
कोई दबदबा नहीं है। एक मिनट, एक मिनट भाइयों, कोई दबदबा नहीं है। मैं गोरखपुर विश्वविद्यालय का छात्र नेता हूं और यहाँ पर छात्र संघ चुनाव नहीं हो रहा। बाबा डर गए हैं कि समाजवादी छात्र सभा चुनाव जीत जाएगी, जिला अध्यक्ष बन जाएंगे, यहाँ से अध्यक्ष हो जाएगा।
चुनाव नहीं हो रहा है तो उधर भी नहीं हो रहा है, एबीवीपी वाले भी तो नहीं कर रहे।
एबीवीपी कोई है ही नहीं है, कहीं नहीं है, कोई नेता नहीं है चुनाव लड़ने लायक। इसलिए बाबा चाहते हैं मैं अपने गढ़ में छात्रों के भी चुनाव हार जाऊंगा। बाबा का डर बता रहा है कि वो छात्र संघ चुनाव नहीं करा रहे हैं।
जीत का जो पक्ष है समाजवादी की तरफ जा रही है, इसलिए विश्वविद्यालय में चुनाव नहीं हो रहा है।
अभी तक यूपी में गोरखपुर का आंकड़ा आपको बता देते हैं। विधायक के नीचे का जितना चुनाव है सब सपा जीती है। जिला पंचायत आप देख लीजिए, सब सपा जीती है, बीजेपी नहीं जीती है।
पूरी यूपी में 80 में से 79 सीट इंडिया गठबंधन जीत रहा है। एक सीट जो है कांटे की टक्कर है, वही बनारस की सीट है बस, बाकी सब जीत रहे हैं हम लोग। गठबंधन जीत, बाकी के बाकी सारा गठबंधन जीत रहा है।
ये लोग कहते हैं 400 पार, ये लोग कहते हैं पहले ही 400 पार, मगर जो मेरे देश के वीर मारे गए आज तक आईडीएस कहाँ से आए ये लोग पता नहीं लगा पाए। ये पहले ही जान जाते हैं कि 400 पार
का नारा दे दिए। आरडीएक्स 400 किलो कहाँ से आया ये अभी तक नहीं बता पाए।
नहीं मिलेंगे,
पूरा देश पूछता है,
उसके कुछ मालूम नहीं है कहाँ गए।
और एक चीज और मैम, ये लोग हिंदू राष्ट्र हिंदू की बात करते हैं और बीफ कंपनी से ये लोग 250 करोड़ के चंदा लिए हैं। कहाँ से हम लोग माने कि ये लोग हिंदू की बात करते हैं? हम लोग गाय को माता मानने वाले लोग।
वालों की साजिश है, मोदी जी की
नहीं, विपक्ष साजिश नहीं है।
इलेक्ट्रल बॉन्ड की जो लिस्ट है आपके पास भी होगी, बीफ कंपनी से 600 करोड़ की ये लोग चंदा लिए हैं, तो ये सब कहाँ से आया बताइए?
हिंदू बनते हैं,
गौ माता मानते हैं ना, गौ माता को हम लोग हिंदू मानते हैं ना कि ये माता हमारी गौ, और उनसे कंपनियों से लेते हैं ये लोग, चंदा लेते हैं।
बोलिए बोलिए क्या कहना है?
नहीं, इस बार इंडिया गठबंधन सीट जीत रही है गोरखपुर से।
हाँ, काहे?
इसलिए बेरोजगारी का माहौल है, बेरोजगारी, महंगाई और यह युवाओं का सबसे बड़ा मांग है बेरोजगारी।
गोरखपुर तो चमका दिए ना योगी।
कहाँ चमका दिए?
ये देखिए उधर बना है नौका विहार।
इसका
नौका विहार, नौका
रात में आइए, देखिए
नौका विहार से याद आया, नौका विहार का दृश्य आप खुद ही देख लीजिए, बगल में ही है, बगल में है,
समाजवादी सरकार में हुई है,
बगल में है दृश्य, नौका विहार है, ये दृश्य देख लीजिए आप, आपके सामने है।
उस तरफ तो चमकता है
मैडम,
पूरा तरफ शुद्धिकरण जब अखिलेश यादव की सरकार थी पूरी तरफ शुद्धिकरण था।
लगे हैं 6000 टिकट जब लगेगा तो बताइए हमारे पास पैसे नहीं तो हम घूमेंगे कहाँ से?
6000 लग रहा है।
अब जो भी लग रहा है, हम तो गए ही नहीं आज तक। सुनने में आ रहा है बहुत महंगा टिकट काट रहे हैं लोग, ये तो एक गोरख धंधा हो गया।
अब ये बताइए,
गोरख धंधा हो गया है।
छात्र पढ़ाई किस बेसिस पर करेगा जब हर विद्यालय में फीस को जो दर है बढ़ाते जा रहे हैं, जीएसटी ले रहे हैं, 18% जीएसटी लिया जा रहा है छात्रों से, तो बताइए कहाँ से बेरोजगार है छात्र, कहाँ से देगा?
हम लोग जीडीए से परेशान हैं।
यहाँ के किसान की बात मैं करता हूँ, यहाँ का किसान पूरी तरह त्रस्त है, जीडीए परेशान करके रखा है, हर जगह बिना मतलब का मुआवजा दे रहा है, पुरानी रकम दे रहा है और जबरदस्ती किसानों की जमीनें ली जा रही है।
आपको कभी किसान का माहौल देखना हो हमारे एरिया में कुसमी की तरफ आइए, आपको किसान बताएंगे कि किस कैसे वो लोग सांस ले रहे हैं। जबरदस्ती यहाँ की जीडीए कंपनी ले रही है जमीन, उन लोगों की जबरदस्ती ले रही है।
सरकार जो है जितना यहाँ काम करवा रही है जबरदस्ती कब्जा करवा रही है, चाहे यहाँ से लगा करके माड़ा पार तक चले जाइए कश्मीर क्षेत्र में या खोराबार में,
जमीनें जो है सरकार लेने का काम कर रही है बिना सही मुआवजा दिए। पहले सरकार चलाते थे लोग तो सरकार 70% किसानों का साइन होता था तब जाके।
बोलिए।
नहीं देखिए,
हम लोग तो गठबंधन जीत रहे हैं, चाहना क्या है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ गठबंधन,
मुद्दा क्या है? रोजगार आप लोग कर रहे हैं, सरकार कह रहे हैं युवा इस काबिल नहीं है कि वो
वैकेंसी नहीं निकाला है योगी
कोई पेपर बिना लिख के गया है, आप बताइए, कोई पेपर बिना लिख के गया, हर पेपर यहाँ तक नीट का पेपर लीक नहीं होता था, इस बार नीट का पेपर भी लीक हो गया। तो ये सरकार जो है डबल इंजन की सरकार।
हम परीक्षा कैसे पता चलेगा, पहले पेपर ही लीक हो जा रहा है।
चाचा ये पेपर
क्लियर हुआ है, एक परीक्षा इस सरकार में एक ही भी पेपर।
हम सफाई कर रहे हैं, ये विपक्ष रुकिए, कह रहे हैं इतने चोर बेईमान उसमें बैठ गए, धीरे धीरे सफाई कर रहे हैं।
इस सरकार चोर बेईमान बैठे ले, ये भाजपा सरकार ही चोर बेईमान बैठाई है।
ये सरकार जो है पेपर लीक वाली, लीकेज वाली।
इसके मालिक कौन है? मोदी जी, योगी जी तो हैं।
तो क्या
जनता क्यों बैठा?
चौकीदार के घर में चोरी हो जा रही है।
ऐसा इस बार जनता बदलाव चाह रही है, मोदी और योगी दोनों जनी के एकदम हटावल चाहती है ये जनता।
400 पार होता और कहाँ चिल्ला
100 नहीं पार हो पाई, 100 ठो
400
नहीं निकल,
100 पार नहीं हो पाई, 100 ठो।
चौकीदार ही चोर है, इस बार चौकीदार 200 सीट से हारेगा। चौकीदार ही चोर है, मोदी सरकार 10 साल
बहुत।
योगी जी कह रहे हैं ये डबल इंजन की सरकार है, डबल इंजन की सरकार ने लीकेज वाली सरकार है, हर जगह लीकेज ही बस चल रहा है।
योगी जी कह रहे हैं और मोदी जी कह रहे हैं कि एक शेर को हराने के लिए साढ़े गीदड़ इकट्ठा हो गए।
मैं बता दूं, इंडिया एक मिनट, इंडिया गठबंधन जो है 23 लोगों से गठबंधन किया है और यही जो एनडीए गठबंधन है वो 37 लोगों से गठबंधन किया है। और पापा सबके कहते हैं कि मतलब शेर अकेला है, शेर अकेला।
अंधभक्तों के पापा कहते हैं कि मेरा शेर अकेले लड़ रहा है चुनाव। बताइए 37 लोग इस गठबंधन के।
आप लोग देश में ही खुश नहीं है, विदेश में डंका बज जा रहा है।
मैं बता रहा हूँ, विदेश में डंका वो कौन सा प्रज्वल रेवन्ना जो है 3000 वीडियो जो लीकेज हुई है, इन्हीं की सरकार है, इन्हीं के मंत्री हैं उसमें।
पहले जाके पहले दिन प्रचार किया, अगले दिन वो वायरल हो गया।
मीडिया ये हालत है, नहीं तो मीडिया दिखाता है कुछ और दिखाता है कुछ और।
पहले तो उसके लिए वोट मांगे थे,
दिखाती है मैडम, मीडिया 400 पार दिखाती है, लेकिन 400 पार आने वाला नहीं है।
मीडिया वही बच गई है, वही कुछ कर सकती है, बाकी जो इंटरनेशनल
युवाओं की आवाज है, मेरा आवाज नहीं है।
मामला भी आया है कि मीडिया जो है परसेंटेज को बढ़ा चढ़ा दिखा रही है, जहाँ 50% पोलिंग वहाँ 10% दिखा रही है, ताकि उसमें हम घालमेल करेंगे। ये भी मैटर खुल के कहीं ना कहीं आ रहा है।
चाहता हूँ मीडिया के माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ,
सरकार के पास मंदिर मस्जिद से लेके कुछ और बात बा, कुछ और है, कुछ और है।
मीडिया जो है
मंदिर मस्जिद छोड़ दीजिए, कोई मुद्दा है इस सरकार के पास? कोई मुद्दा है? अब सरकार ये जा रही है, अब इनको टाटा किया जा रहा है। हम लोग अब बदलाव लाएंगे और गठबंधन की सरकार
निकालेंगी। ये सरकार सत्ता से बाहर जा रहा है,
खोली उसमें घंटा बजाने जाएगी।
अब की पारी 200 साल बाद आएगी, अभी तक अभी 70 साल बाद आई।
4 जून को राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बोले हैं एक फिल्म रिलीज होगी। कौन सी फिल्म है वो आप लोग भी बताइए। एक थी बीजेपी।
हाँ, एक थी बीजेपी,
एक थी बीजेपी, कोई जान नहीं पाया बीजेपी कौन थी। एक थी बीजेपी। हाँ,
तो रिजल्ट तो 4 तारीख को आएगा, तो एक ही तारीख को क्यों रिलीज?
4 तारीख को एक फिल्म रिलीज होगी। एक थी
कहाँ होगी? नेटफ्लिक्स पे होगी कि
पूरे भारत में एक ही फिल्म रिलीज होगी।
अंजना जी खुद करेंगी, अंजना जी खुद करेंगी इस बात को। हाँ,
आपसे निवेदन है, जो मीडिया है भारत की चौथा स्तंभ है, तो आप लोगों से निवेदन है सही न्यूज़ दिखाइए, असत बेरोजगारों की बात उठाइए मीडिया में।
सच को सच दिखाया जाए, झूठ नहीं दिखाया जाए।
कौन दिखा रहा है?
मीडिया वाले दिखाते हैं, जहाँ 50 बार रहेंगे वहाँ 400
नाम ले लेते हैं। आज तक, एबीपी न्यूज, रिपब्लिक भारत, ये सब गोदी मीडिया है। और एक चीज और बता देते हैं, पेपर लीक होने का सबसे बड़ा
क्या भैया,
जनता नहीं चिल्ला रही है 400 पार, गोदी मीडिया 404 पे मनो हल्ला करे कि 400 पार 400 पार।
सर्वे की होती, आप खुद सर्वे की होंगी मैडम, आज जनता यही चिल्ला रही है गठबंधन बदलाव, जनता बदलाव।
हम एक इंटरव्यू देखे जिसमें मोदी जी एक बड़े पत्रकार को इंटरव्यू दे रहे थे, उन्होंने कहा कि 400 तो तय है, हम सोच रहे हैं आगे कितना।
उनकरे कहले हो जाए।
मैं मोदी जी की एक इंटरव्यू देखा था जिसे मोदी जी बोले थे कि मैं जिस दिन हिंदू मुस्लिम की बात करूंगा मैं स्टेज छोड़ दूंगा वगैरह वगैरह बात किए थे, लेकिन दिन भर सुबह से शाम मंगलसूत्र, हिंदू मुस्लिम, बस यही इनके पास है। बेरोजगारों की बात ही नहीं करते हैं, युवाओं की बात ही नहीं करते, रोजगार की बात ही नहीं करते हैं, महंगाई पे बात ही नहीं करते हैं।
सबसे बड़ा सपोर्ट कर रहे हैं ना उनके लिए मोदी जी कह रहे हैं कि अगर इनकी सरकार आ गई तो आपके घर का टोटी चुरा के ले जाएंगे, बिजली का तार काट के ले जाएंगे।
काम बोलता है, काम बोलता है।
बिजली काट के ले जाएंगे,
सुनिए, मेट्रो जो लखनऊ में चल रही है, मेट्रो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी की देन है। अब बाबा जी जाके फीता काट दिया।
हम खुलवाए,
हमारे यहाँ टोटी लगा है, अभी तक पाइप सिर्फ लगा है, टोटी नहीं आया हमारे तक।
कौन चुरा के ले गया?
प्रधान चुरा के रख लिया है। अभी तक हमारे घर पानी धरती में निकलता, हम उसमें तोप दिया उसको। हमारे घर पानी निकलता का नहीं होता था, अभी टोटी आया ही नहीं।
कौन है टोटी चोर?
और बता रहा हूँ, शहर की नाले जो भी हैं, अभी बरसात आएगा तो भर जाएंगे। योगी जी कहते हैं मैं विकास करता हूँ, सीवर हर लाइन का ही
मुद्दा है गरीबी आप 500 रुपया मार्केट में लेके जाइए, आप देखिए 500 में क्या लेके आती हैं। सब्जी इतनी महंगी है, दाल इतनी महंगी है, तेल इतनी महंगी है, सब चीज इतनी महंगी है, महंगाई आसमान छू रही है। आप बताइए जिसके परिवार में 6 लोग
इतना बड़े पैमाने पे पेपर लीक करवाए हैं सब लड़के इतने
प्रधान जी हैं गाँव में राशन देते हैं मैडम, मैं मेरा सुनिए, ये केवल 5 किलो राशन देते हैं। आप बताइए केवल चावल से और गेहूँ, केवल चावल और गेहूँ से लोगों का खर्चा चल जाएगा?
5 किलो
उसके लिए तेल चाहिए, दाल चाहिए।
10 दिन में
ये लोग 5 किलो देते हैं। हमारी इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी।
महंगाई कम करे ना, महंगाई कम करे।
नहीं चाहिए रोजगार दे दे, राशन नहीं चाहिए, हम खरीद लेंगे राशन, दाल चावल सब खरीद लेंगे।
सरकार जब नौकरियां ना दे तो राशनवा के दे, 5 किलो देते हैं, 10 किलो देते हैं, ना चली।
कह रहे हैं
वो भी 5 किलो नहीं रहता, उसमें भी कमीशन खा जाते हैं लोग।
कह रहे हैं नौकरी नौकरी आप लोग कर रहे हैं, नौकरी के लिए सरकार कर रही है, आप लोग कुछ बड़ा क्यों नहीं सोचते?
देखिए मैम, सबसे बड़ी बात यह है, आज युवा अगर जो इतना उत्साह दिख रहा है तो कहीं ना कहीं ये जो है कि ये अग्निवीर जो चीजें आई हैं।
भैया आप जाके पहले चैनल खोल के देखिए, उसके बाद बोलिए।
जो अग्निवीर योजना आई है, इसको लेकर के जो है कि युवा बहुत परेशान चल रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि भाजपा के जितने भी कार्यकर्ता, जितने भी छोटे स्तर के नेता लोग हैं, सारे लोग आज शर्मिंदा हैं।
कहाँ आई है मैडम?
हम यहाँ सहारा में रहते हैं बेटा।
अच्छा।
हाँ बेटा।
तो आप वोट डालेंगे?
जो हुआ वो भी अच्छा हुआ और जो होगा वो भी बहुत अच्छा होगा बेटा। ठीक है, हाँ, और जो होगा वो भी बहुत अच्छा होगा।
तो जो हुआ वो अच्छा हुआ। तो क्या होगा?
बस आप समझ लीजिए।
आप किसको डालेंगे ये तो बता के जाइए।
किसको देंगी
ये
ये तो बता, वोटर आप हैं?
बता दीजिए।
अब बेटा वो नहीं बताएंगे।
नहीं, बताना पड़ेगा,
बताना पड़ेगा।
इशारा कीजिए, बेरोजगारों के साथ है या भ्रष्टाचारियों के साथ?
नहीं,
देश के विकास के साथ है कि रोजगार के साथ है, ये बता दीजिए।
भ्रष्टाचारियों
वैक्सीन वाला मुद्दा मैम आपको ही पता होगा, वैक्सीन वाला मुद्दा जरूर उठाइएगा, पूरा देश वैक्सीन से त्रस्त है।
बताइए।
हम लोग बहुत स्वस्थ हैं।
स्वस्थ हैं,
24 घंटा मेहनत करते हैं।
अच्छा, होगा क्या किसी दिन ऐसे
जो होगा बहुत अच्छा होगा, ये जान लीजिए।
किस तरफ होगा ये बताइए, किस तरफ जाएगा ये तो बताइए, किस तरफ जाएगा वो?
साइकिल पे जाएंगे।
वो तो विकास बोल रहे हैं।
पंजा से फूल पे।
आप अलग देंगे, आंटी अलग देंगी क्या?
चलिए ठीक है,
आप अलग है, आंटी अलग है, एक ही घर में अलग अलग मत है, पार्टी अलग है। देखिए यही है लोकतंत्र की खूबसूरती। आंटी को कोई और पसंद है, अंकल को कोई और पसंद है। ये लोकतंत्र में ही संभव है कि महिला जो है वो कांग्रेस को वोट कर रही है और जो आगे जो चाचा है वो बीजेपी को सपोर्ट करना चाहते हैं।
अंकल कमाने का काम करते हैं, बाहर से जब पैसा लाना रहता है तो अंकल ही लाते हैं, ठीक है, तो अंकल को पता है पैसा कैसे आता है।
बीजेपी
हमारे भैया जिंदाबाद,
बीजेपी नहीं जा रहे, सपा में जा रहे हैं अंकल। आंटी जी जा रही है, आंटी जी जा रही है बीजेपी पे, क्योंकि उनको लगता है 5 किलो राशन से मेरा कारोबार चल जाएगा, लेकिन अंकल को पता है कि मैं बेरोजगार युवा क्या करेगा।
हमारे राजन भैया जिंदाबाद जिंदाबाद, समाजवादी पार्टी जिंदाबाद।
ये हुआ है क्या?
नहीं नहीं नहीं,
ये नहीं पीते हैं, ये नहीं पीते हैं।
हम यहाँ पे युवाओं के बीच में
नौकरी जो है, नौकरी देने की जो बात करते हैं, नौकरी हम लोगों का खुद छीन लिया गया। हम
तो आप अब नौकरी लायक कहाँ बचे हैं?
अरे भाई, हमें तो आज के 24 साल पहले रिटायर कर दिया गया, 18 साल मेरा नौकरी बाकी था।
अभी भी नौकरी चाहिए आपको?
नहीं नहीं, नौकरी तो नहीं चाहिए, मगर जो रोजगार देने की बात
मैडम मोदी नहीं ना है कि 75 का उम्र हो गया फिर भी नौकरी चाहिए।
इनके बच्चे रोजगार देने की बात कर, मैं तो
मैडम बोल रहे हैं कुछ और निकलता है मुँह से कुछ और।